2000 करोड़ की लागत से पटना में एक ऐसा एलिवेटेड रोड बनाया जा रहा है जिससे तमाम पटना वासियों को जाम से मुक्ति मिल जाएगी। और वो जो 13 किलोमीटर का लंबा पुल बनाया जा रहा है, उसके तहत जो रास्ता आप डेढ़ घंटा में तय करते थे, सफर करते थे, वो मात्र 13 से 15 मिनट में आप कर लीजिएगा। इसी के बारे में मैं आपसे बातचीत भी करने वाला हूं, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। इसमें कोई दो राय नहीं है कि पटना के जाम में अगर आप एक बार फंस जाते हैं तो फिर आप ये सोचने पे विवश हो जाते हैं कि आखिरकार इससे छुटकारा कैसे मिलेगा, आखिरकार आप इससे बाहर कैसे निकल पाएंगे। इसी बीच केंद्र सरकार की एक ऐसी योजना पटना में लाई गई है जिसके तहत 13 किलोमीटर लंबा एलिवेटेड रोड बनाया जाएगा और इस कॉरिडोर के मदद से जो है आपका रास्ता काफी सुगम और आसान हो जाएगा। इसके पीछे जो है खर्च है वो 2000 करोड़ बताया गया है। इसके लिए जो पूरा मैपिंग है वो तैयार और सेट करना शुरू हो चुका है कि किस तरीके से इस एलिवेटेड रोड को बनाया जाएगा। एलिवेटेड रोड मतलब वो रोड जो पिलर के सहारे खड़ा होता है और उसका मकसद ये होता है कि जो बहुत संकीर्ण इलाका है, जो जहां पे बहुत ज्यादा जाम लगता है, वहां पे जाम से निजात कैसे दिलाया जाए। और इसी के लिए 2000 रुपए खर्च कर रही है केंद्र सरकार पटना में और एलिवेटेड रोड का निर्माण कर रही है। आप देख लीजिए न्यू बाईपास पे जिस तरीके का जाम लगता है उससे कितना ज्यादा लोग परेशान होते हैं, कितने ज्यादा लोगों की दिक्कतें जो है वो बढ़ जाती है। और आपने देखा होगा कि वहां पे जो 13 किलोमीटर का रास्ता है उसे तय करने में लोगों को डेढ़ घंटे का वक्त लगता है। अब न्यू बाईपास से लेके अनीसाबाद तक एक ऐसा रोड बनाया जा रहा है जिसके तहत आपका सफर बहुत सुगम और आसान हो जाएगा और तमाम जिस तरीके से पटना में जाम की स्थिति बनी रहती है उससे आपको निजात मिल जाएगी। जब भी आप पटना आते हैं या फिर पटना सिटी में निकलते हैं, कहीं दूर दराज से भी पटना आते हैं, तो आपके मन में एक सवाल जो है वो कौंधता है। बार-बार अपने आप से आप पूछते भी हैं कि आखिरकार ये जाम से मुक्ति कब मिलेगी। आप परेशान हो जाते हैं, चाहे कार में बैठे हों या बाइक में, आपकी समस्या जो है वो कम होने का नाम नहीं लेती। और इसी बीच ऐसा खबर आता है जहां पे 2000 करोड़ की लागत से 13 किलोमीटर लंबा एक पुल बनाया जा रहा है, आप कह सकते हैं जो कि रोड के ऊपर बनाया जा रहा है, जिससे आपके रास्ते आसान हो जाएंगे। और सिर्फ वो तेरह किलोमीटर लंबे उस एलिवेटेड रोड की वजह से पटना में जो जाम की स्थिति है उससे आपको निजात मिल सकता है। मतलब आपने देखा होगा एक जगह पे जब जाम लगती है तो उसका असर पूरे शहर में देखने को मिलता है। और आपने ये भी देखा होगा कि न्यू बाईपास पे किस तरीके का जाम लगता है। आपने ये भी देखा होगा कि गुरुद्वारा जो मोड़ है वहां पे किस तरीके का जाम लगता है। और अगर उसे कंट्रोल कर लिया जाए इस रोड की मदद से तो जाम की स्थिति से आपको निजात मिल जाएगी। और आपको इस बात की खुशी भी होगी कि शायद आप जिस जाम में फंस के बहुत ज्यादा परेशान हो जाते थे, उस परेशानी से आपकी, आपको एक तरीके से मुक्ति मिल गई। वहीं अगर बात किया जाए तो इसका निर्माण कार्य जो है वो अब शुरू होने वाला है। इसके लिए मैपिंग जो है वो सेट कर दी जानी शुरू हो गई है। अब जब न्यू बाईपास से होते हुए इस रोड को गुजारना है तो उसके लिए आप समझ जाइए खेमनी चक नब्बे फीट जो एरिया है, जो इलाका है जहां पे न्यू बाईपास है, वो काफी ऊंचा है और इस वजह से वहां पे इस पुल को अड़तीस फीट तक ऊंचा बनाया जाएगा। उसके बाद कई और ऐसे इलाके हैं जहां पे जहां से अगर वो ये पुल होके गुजरेगा तो वहां पे भी पुल को काफी ऊंचा रखा जाएगा। और इसके लिए भी मैपिंग जो है वो शुरू हो गई है कि किस तरीके से इस रोड को गुजारना है, किस तरीके से इस एलिवेटेड रोड को गुजारना है ताकि बाईपास पे भी कोई समस्या ना आए। वहां पे मेट्रो का भी काम हो रहा है, उसको भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। और इसी को लेके पूरी तैयारी जो है वो बिहार गवर्नमेंट और केंद्र सरकार दोनों मिलके करना जो है वो शुरू कर चुके हैं। अब आप इस बात से समझ जाइए कि पटना में मेट्रो आ जाएगा, पटना में इस तरीके का एलिवेटेड रोड आ जाएगा, तो इसमें कोई शक नहीं है कि हमारा पटना भी मेट्रो सिटी के नाम से प्रसिद्ध हो जाएगा। और पटना की जो मौलिक समस्याएं थी, जो मूल समस्याएं थी, उससे आप आसानी से निजात पा सकते हैं। बाकी ये जो एलिवेटेड रोड बन रहा है इसको लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।